अक्टूबर महीना शुरू हो चुका है और मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे हैं कि उनकी जो केमिस्ट्री की प्रेपरेशन है वो अच्छी नहीं है। उन्होंने इतना सारा टाइम वेस्ट कर लिया है और वो डरे हुए हैं केमिस्ट्री को लेके और वो चाहते हैं कि उनके प्री बोर्ड और बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स आएँ। मैं उनको एक ही बात बताना चाहता हूँ कि कुछ साल पहले ना मैं ऑफलाइन पढ़ाता था और एक मेरा स्टूडेंट था और मैं उसे समझाता था कि केमिस्ट्री कैसे पढ़नी है, वो मेरी बात नहीं सुनता था। और क्या हुआ, उसके ना मार्क्स कम आते थे। ठीक है, वो केमिस्ट्री ठीक से नहीं पढ़ता था तो हाफ ईयरली में यूनिट टेस्ट में उसके मार्क्स कम आते थे। प्री बोर्ड में भी उसके काफ़ी कम मार्क्स है, 70 में से अराउंड 30-35 मार्क्स उसके आए थे। फिर वो मेरे पास आया और उसने मुझसे पूछा कि सर कैसे पढ़ना चाहिए केमिस्ट्री। तो मैंने ना उसे डिटेल में बताया कि कैसे हमें केमिस्ट्री पढ़ना चाहिए, कैसे हमें क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए, कैसे हमें एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए। तो उसने मेरी बात फॉलो की और उसके बोर्ड एग्जाम में 92 मार्क्स आए। तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप मेरी बात फॉलो करोगे, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे हमें एनसीईआरटी पढ़नी है, कैसे हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो हर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, जिसे अगर आपने फॉलो किया तो डेफिनेटली आप भी टॉपर बन सकते हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले मेरा नाम Sourabh Raina है। इस चैनल पे मैं केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ाता हूं, तो बोर्ड से रिलेटेड आपको सारे वीडियोस केमिस्ट्री और बायोलॉजी के मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। अगर मैं बताऊं, लास्ट ईयर मेरे से पढ़ाई करके, मेरे यूट्यूब चैनल से पढ़ाई करके बहुत सारे स्टूडेंट्स के अच्छे मार्क्स आए। अगर आप देख सकते हो, ये है स्टार ऑफ 2023-24 बैच। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के 100 में से 100, बहुत सारे स्टूडेंट्स के 95 में से भी ज़्यादा मार्क्स आए हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट्स का मुझे ईमेल आया था, फोटो उन्होंने दिया था, बट मैं उनका फोटो डाल नहीं पाया। तो मैं चाहता हूं कि जो नेक्स्ट ईयर का बैच है उसमें मैं आपका फोटो दिखाऊं और आप लोगों के भी 95 से ज़्यादा मार्क्स आए। अगर हम बात करें इस साल के बोर्ड पेपर की 2024-25, तो ये 70 मार्क्स का हमारा बोर्ड पेपर होगा। सेक्शन ए में 16 एमसीक्यू होंगे, 1 मार्क्स ईच। सेक्शन बी में क्या होंगे, 5 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे, 2 मार्क्स ईच। सेक्शन सी में 7 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, 3 मार्क्स ईच। सेक्शन डी में 2 केस बेस्ड क्वेश्चन है, 4 मार्क्स ईच। और सेक्शन ई में 3 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, 5 मार्क्स ईच। अगर मैं इस बार के लेवल की बात करूं, जो सैंपल पेपर का लेवल आया था वो थोड़ा सा इजी से मीडियम लेवल आया था, काफ़ी कंसेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस आए थे। तो आपको ना एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ना है। जब भी आप चैप्टर की पढ़ाई शुरू करो तो आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है, इसे हम पैरेटो प्रिंसिपल कहते हैं। ये कहता है जो 20% कॉजेज होते हैं वो 80% इफेक्टिव होते हैं और 80% कॉजेज 20% इफेक्टिव होते हैं। इसका मतलब क्या है कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं जहां से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जब भी आप चैप्टर पढ़ो ना, तो हमेशा ना इन इंपॉर्टेंट टॉपिक को आप पहले पढ़ लो, क्योंकि जो क्वेश्चंस हैं वहीं से आएंगे। तो इसका ना पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, इसका मैंने वीडियो भी बनाया है इंपॉर्टेंट टॉपिक का। तो इन इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डेफिनेटली आप ज़्यादा फोकस रखना और उसके बाद आप चैप्टर पढ़ना शुरू करना। और इसका जो पीडीएफ है टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सबसे पहले हम बात करेंगे फिजिकल केमिस्ट्री की।
फिजिकल केमिस्ट्री में हमारे तीन चैप्टर हैं, solution, electrochemistry, chemical kinetics. Solution seven marks का है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री नाइन मार्क्स का है, केमिकल काइनेटिक्स सेवन मार्क्स का है। जो हमारा फिजिकल केमिस्ट्री है नॉर्मली उसमें न्यूमेरिकल्स आते हैं, बट थ्योरी वाले और ग्राफ वाले क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हम क्या ट्राई करेंगे, एक चैप्टर को हम फाइव डेज में फिनिश करने की ट्राई करेंगे ताकि एक चैप्टर हम अच्छे से पढ़ ले। पाँच दिन में हम एक चैप्टर पढ़ेंगे। सबसे पहले आप क्या कर सकते हो, मैंने ना हर एक चैप्टर का Oneshot बनाया है, इसमें मैंने ना डिटेल में एनसीईआरटी कवर किया, हर एक टॉपिक मैंने एनसीईआरटी का कवर किया हुआ है। इसका पीडीएफ ना आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। ठीक है, तो आप Oneshot देख सकते हो, नहीं तो आप किसी और चैनल से देख सकते हो। साथ में आपको फॉर्मूला शीट, ग्राफ शीट भी मिल जाएगा, इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, one shot formula sheet and graph sheet आप क्या कर सकते हो, दो दिन लेके ना ये अच्छे से आप पूरा कंप्लीट कर सकते हो, पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ सकते हो। फॉर्मूला शीट जरूर देख लेना, क्योंकि अगर आपको ऑलरेडी क्या है अच्छे से फॉर्मूला याद है तो न्यूमेरिकल आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो दो दिन में आप क्या करना, one shot formula sheet, graph sheet अच्छे से पढ़ लेना, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट डे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। मैंने जितने भी सारे टॉपिक है ना चैप्टर के वो कवर किए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में। तो आप एक दिन बैठ के लिख लिख के, ये नहीं कि आप वीडियो देख लेना, आपको ना प्रैक्टिस करनी है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपको समझ आएगा। तो एक दिन में आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करो और नेक्स्ट डे क्या करना, आप PYQ सॉल्व करना, इसका भी पीडीएफ मिल जाएगा, बट PYQ भी आप लिख लिख के सॉल्व करना। ठीक है, और लास्ट डे जो फिफ्थ डे होगा उसमें आप क्या कर सकते हो, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन ना प्रैक्टिस कर सकते हो। इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा टेलीग्राम में। तो आप क्या करना, पीडीएफ डाउनलोड करना, खुद क्वेश्चन सॉल्व करना, मेरे वीडियो से आप आंसर देख सकते हो। तो ऐसे आप क्या कर सकते हो, पाँच दिन में आप एक चैप्टर कंप्लीट कर सकते हो। तो ओवरऑल 15 डेज में अगर आपने ऐसे पढ़ाई की ना तो 15 डेज में आप पूरा फिजिकल केमिस्ट्री कवर कर सकते हो। एक कॉमन प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को ये आती है, जब वो चैप्टर पढ़ते हैं ना तो उन्हें चैप्टर भूल जाता है। ठीक है, तो क्या होता है, जैसे आपने चैप्टर पढ़ा, कुछ दिनों के बाद आपको चैप्टर भूल जाएगा, फिर आपको भूल जाएगा, तो आपको साथ साथ में क्या करना है, चैप्टर रिवाइज करना है। तो वीकली आप क्या करो, एक बार चैप्टर रिवाइज करो। मैंने Quick Revision के भी वीडियोस बनाए हुए हैं, तो वीकली आप क्या कर सकते हो, इससे आप चैप्टर रिवाइज कर सकते हो। अगर आपको Quick Revision का पीडीएफ चाहिए तो मेरी वेबसाइट Sourabh Raina dot com से आप इसके पीडीएफ खरीद सकते हो। तो Quick Revision आप क्या करना, वीकली करना, तो उससे आप क्या कर सकते हो, चैप्टर ईजिली रिवाइज कर सकते हो। वैसे बोर्ड से रिलेटेड मैंने सारे वीडियोस केमिस्ट्री के डाले हुए हैं, आपके ईजिली 90 से ज़्यादा मार्क्स आ जाएंगे अगर आपने मुझे फॉलो किया। बट बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे लाइव पढ़ना चाहते हैं, तो मैंने अपना केमिस्ट्री का क्रैश कोर्स लॉन्च किया, इसका नाम है LEVEL UP. ऑलरेडी इसका काफ़ी अच्छा मुझे रिस्पॉन्स आ रहा है, thank you so much. तो ये ना थ्री मंथ्स का कोर्स है, लाइव क्लासेस है, सिक्सटीन अक्टूबर से ये शुरू हो रहा है। पर वीक हम एक चैप्टर कवर करेंगे, स्टार्ट करेंगे हम ऑर्गेनिक से। तो हम Monday Wednesday Friday five to six thirty P M क्या करेंगे, चैप्टर पढ़ेंगे, साथ में PYQ सॉल्व करेंगे। सपोज आपकी क्लास मिस भी हो जाती है तो आपको रिकॉर्डेड सेशन मिल जाएगा।
ठीक है। और संडे को हम क्या करेंगे, टेन थर्टी ए एम से ट्वेल्व पी एम ना हम इसके बहुत सारे एमसीक्यू और एजर्शन रीजन सॉल्व करेंगे। अराउंड 40 से 50 एमसीक्यू एजर्शन रीजन सॉल्व करेंगे ताकि जो चैप्टर है उसके सारे कंसेप्ट हमें अच्छे से आ जाए। अगर आप सी यू ई टी या नीट एग्जाम दे रहे हो तो ये जो एमसीक्यू है आपको उसमें भी हेल्प करेंगे। बहुत बार क्या होता है, आप चैप्टर पढ़ते हो आपको काफ़ी डाउट आते हैं, तो आप डायरेक्टली मुझसे डाउट पूछ सकते हो, तो डाउट क्लियरिंग सेशन भी होंगे। और साथ में मैं इसके साथ ना आपको ना नोट्स फ्री दे रहा हूँ। क्लास ट्वेल्थ के रिवीजन नोट्स जो दो सौ रुपये के हैं ये आपको फ्री मिलेंगे। इलेवंथ के रिवीजन नोट्स भी आपको फ्री मिलेंगे, Organic Chemistry के नोट्स फ्री मिलेंगे। और जैन में मैं थ्री सॉल्ट सैंपल पेपर लाऊंगा तो वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ का वो भी आपको इसमें फ्री मिलेगा। ओवरऑल इसके साथ आपको नाइन हंड्रेड का मटेरियल फ्री मिलेगा। इसमें आप इनरोल कर सकते हो। इसकी फ़ी है वन वन नाइन नाइन। इनिशियली मैं टू हंड्रेड रुपीज़ discount दे रहा हूँ। ये कूपन कोड आप यूज़ कर सकते हो, तो आपको इसका प्राइस नाइन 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 पड़ेगा। उसके बाद इसका जो प्राइस है कुछ दिनों के बाद ये वन वन नाइन नाइन हो जाएगा। आप इसमें इनरोल कर सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। इसमें दो चैप्टर हैं, D N F block element, coordination compound, दोनों साथ साथ मार्क्स के चैप्टर हैं। इसमें आप क्या कर सकते हो, Oneshot देख सकते हो। मैंने डिटेल Oneshot बनाया है, एनसीईआरटी सारी कवर की है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो दो दिन में आप क्या कर सकते हो, एक चैप्टर अच्छे से पढ़ सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, एक दिन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं और साथ में आपको पीवाईक्यू पीडीएफ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, नेक्स्ट डे आप कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन क्या कर सकते हो, उसका पीडीएफ डाउनलोड करके टेलीग्राम से आप ये क्वेश्चन खुद प्रैक्टिस कर सकते हो। तो पाँच दिन में आप इजीली एक चैप्टर अच्छे से पढ़ सकते हो। तो ओवरऑल टेन डेज में आप इनऑर्गेनिक अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना प्रॉब्लम होती है K two C R two O seven K M N O four की रिएक्शन में, तो इसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो इसकी सारी रिएक्शन भी आप पढ़ सकते हो। और इसमें भी क्या करना, वीकली आप क्या कर सकते हो, Quick Revision से चैप्टर रिवाइज कर सकते हो। नेक्स्ट है Organic Chemistry. इसमें टोटल पांच चैप्टर हैं, सबसे ज़्यादा मार्क्स का है halo alkane halo arene six marks का, alcohol phenol ether six marks का, aldehyde ketone carboxylic acid eight marks का, एमाइन सिक्स मार्क्स का, बायोमोलिक्यूल सेवन मार्क्स का। अब सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक में स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है कि उनके जो इलेवंथ के कंसेप्ट है वो क्लियर नहीं है। तो आपको इलेवंथ के कंसेप्ट क्लियर करने हैं सबसे पहले, जैसे nomenclature, isomerism, effects, electrophile, nucleophile, carbocation, carbanion, ये सारे आपको अच्छे से आने चाहिए। मैंने ऑलरेडी ना डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, ये थ्री आवर्स का, ठीक है। तो सबसे पहले ना आप इस वीडियो को देख सकते हो। आप ना दो दिन लगा लो, बट इस वीडियो को ना अच्छे से पढ़ो, ठीक है। तो अच्छे से अगर आप पढ़ते हो ना तो डेफिनेटली आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना इस वीडियो से हेल्प मिला है। तो इसका मैंने पूरा एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है Organic Chemistry का, तो उससे आप क्या कर सकते हो, ये पूरा अच्छे से पढ़ सकते हो, तो आपके सारे इलेवेंथ क्लास के कंसेप्ट कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्या करना है, क्लास ट्वेल्थ में मैंने ना वन शॉट बनाए हैं। अब वन शॉट में ना मैंने ना एनसीईआरटी के जो एग्जांपल्स हैं इंटेक्स्ट क्वेश्चन भी कवर किए हैं, तो आप पीडीएफ के साथ अच्छे से पढ़ सकते हो। पूरा एनसीईआरटी मैंने कवर किया है। और जब आप ये पढ़ लेते हो ना, साथ में आपको रिएजेंट याद रखना है। रिएजेंट आपको हेल्प करता है बताने में कौन सा रिएक्टेंट कौन से प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। इसका पीडीएफ भी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो ओवरऑल ना Organic Chemistry में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगाओ, दो तीन दिन लगा सकते हो। दो से तीन दिन में आप वन शॉट और रिएजेंट अच्छे से याद रख लेना। Organic Chemistry में आपको याद रखना पड़ेगा, लिख लिख के प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, नहीं तो Organic Chemistry नहीं होगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, एक दिन में वन, वन डे में आप क्या कर सकते हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। PYQ PDF के साथ प्रैक्टिस करना, अगेन लिख लिख के प्रैक्टिस करना, तभी आपको समझ आएगा। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हो, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन से पीडीएफ लेके आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ऐसे क्या कर सकते हो, आप हर एक चैप्टर प्रैक्टिस कर सकते हो Organic Chemistry का। अब मैंने ऑर्गेनिक की एक प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, उसमें आपको मैकेनिज्म, रिएजेंट, हर एक चीज़ के वीडियोस मिल जाएंगे, तो आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। और एंड में क्या, पर वीक आपको क्या करना है, वीकली आप मेक श्योर करना जो भी आप चैप्टर्स पढ़ रहे हो हर एक चैप्टर आप रिवाइज कर सकते हो मेरी Quick Revision के वीडियो से। थर्टी से थर्टी फाइव मिनट्स में आप इजीली चैप्टर रिवाइज कर सकते हो। तो ऐसे आप Organic Chemistry खत्म कर सकते हो। I hope आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा हो। अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपका जो केमिस्ट्री है काफ़ी स्ट्रांग होगा और आपके केमिस्ट्री में अच्छे मार्क्स आएंगे। See you in the next video, bye.